हेलो, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नई तरह की रेसिपी। आज मैं बनाऊँगी ढाबा स्टाइल लहसुनी पालक और आलू की सब्ज़ी। ये बहुत ही बेहतरीन सब्ज़ी होती है, बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए बनाना करते हैं शुरू। मैंने यहाँ पर लिया है पालक और इसको पहले ही से साफ़ करके और धो करके रखा हुआ। थोड़े थोड़े इसमें मैंने पत्तों में डंठल को रहने दिया है। पालक में सिर्फ पत्ते ही नहीं लिए हैं। और अभी मैंने यहाँ पर गैस पर रख दिया है एक भगोना पानी गर्म होने। जैसा ही हमारा पानी में एक बॉयल आ जाता है, हम सारे पत्तों को इसमें पालक के शिफ्ट कर देंगे। एक बार में ही आपको पालक के पत्तों को इसमें डाल देना है और स्पैचुला से इस तरह से दबा दीजिए और आधा इसको ढक करके हमें उबाल आने देना है। एक ही उबाल आने देना है पालक में, ज़्यादा देर नहीं, दो से चार मिनट तक इसको उबलते हुए हो गई है। अभी अभी हम इसको निकाल लेंगे। क्या करेंगे, गैस को कर देंगे बंद और पालक को हम इस तरह से छान लेंगे, यानी इसका पानी हम निकाल देंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी ठंडा पानी। इससे क्या होगा, ये ठंडा भी जल्दी हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज नहीं होगा। और अभी तुरंत मैं इसको डाल दूँगी एक जार में और इसमें डाल दूँगी एक हरी मिर्ची। मेरी हरी मिर्ची तीखी है, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हो मिर्ची की। और ये लीजिए, हमारा पालक पिस करके हो गया है रेडी। यहाँ पर मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू, इस तरह से काट के पहले ही धो के रखे हुए हैं। और गैस पर रख दिया है फ्राई पैन और चार चम्मच मैंने तेल डाल दिया है। और आलूओं को जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, आलू हम इसमें शिफ्ट कर देंगे, यानी अच्छे से आराम से डाल देंगे। पानी को आपको आलू से बिल्कुल बाहर निकाल देना है और इसको आपको खुले खुला गैस करके ही, यानी आपको ढक करके नहीं पकाना है। ऐसे ही खुले में ही चार से पाँच मिनट आपको चलाते हुए इसको अच्छे से आलू को भून लेना है। थोड़ा ब्राउन हमें इसे कर लेना है। और ये लीजिए, चार से पाँच मिनट मुझे हो गई है, ब्राउन हो गए आलू हमारे। और इसको मैं एक निकाल लूँगी प्लेट में। और फिर से यही मैंने फ्राई पैन रख लिया, इसमें डाल दूँगी आधा चम्मच जीरा। और यहाँ पर मैंने लिए है लौंग दो, तेज़पात के पत्ते लिए हैं, तीन से चार मैंने काली मिर्ची ली है। और यहाँ पर एक लाल मिर्ची के दो टुकड़े किए हैं और सिनेमन के थोड़े से टुकड़े मैंने ले लिए हैं, वो उसमें डाल दूँगी मैं तेल में। और इसके बाद डाल दूँगी आधा चम्मच हींग। हींग अगर आप पसंद नहीं करते तो स्किप कर सकते हो, लेकिन ये जो पेट के लिए बहुत अच्छी होती है हींग। और एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने रफली काट के रखी थी, बस वही डाल दूँगी। और इसको सिर्फ हमें ट्रांसपेरेंट करना है। और यहाँ पर मैं डाल दूँगी लहसुन, एक की एक छोटी कली के मैंने चार छः टुकड़े करके डाल दिए हैं लहसुन। अदरक का पेस्ट डाल दूँगी आधा चम्मच और इसको भी अच्छे से हमें मिला लेना है। प्याज को ज़्यादा आपको ब्राउन नहीं करना है, गैस का फ्लेम आपको मीडियम पर ही रखना है। और यहाँ पर मैं डाल दूँगी दो बार मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर। और यहाँ पर अब हम डालेंगे सूखा मसाला। एक चम्मच में डाल दूँगी यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालूँगी जीरा पाउडर और इसके बाद डाल दूँगी हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, एक चम्मच में डाल दूँगी चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास नहीं है या बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच में डाल दूँगी कसूरी मेथी। आप कसूरी मेथी डालकर एक बार ज़रूर इस सब्ज़ी को बनाइए। और नमक डाल दूँगी मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग।
और इसको अच्छे से स्पैचुला से मिला लेंगे। और इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप, इस तरह से भी कम पानी। जो हमने उबाला था, आप उस पानी को भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और इसको क्या करेंगे, ढक करके अच्छे से हमें पका लेना है, यानी टमाटरों को हमें गला देना है। पाँच मिनट इसको हम पकाएँगे। पाँच मिनट बाद ये देखिए हमारे टमाटर गल करके रेडी हो गए हैं। और जैसे ही हमारे टमाटर गल जाएँगे, हम इसमें पिसा हुआ अपना पालक डाल देंगे। ये देखिए, इसको अच्छे से स्पैचुला से आपने मिला लेना है। दो मिनट अच्छे से इस तरह से ही आपने पकाना है इसे। देख रहे हैं अभी ही कितनी सुंदर हमारी पालक की सब्ज़ी लग रही है। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू जो हमने भून के रखे थे। और इसको भी इस तरह से हम चला लेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी एक कप पानी। आप अपने हिसाब से काम जितनी आपको ग्रेवी चाहिए कम ज़्यादा आप कर सकते हो। मैं यहाँ पर एक कप डाल दूँगी और इसको कम से कम पाँच से पाँच सात मिनट आपको अच्छे से बॉयल होने देना है। और बस अब हम इसमें से तेज़पात के पत्ते को निकाल लेंगे क्योंकि इसकी खुशबू हमारे पालक की सब्ज़ी में आ चुकी है, इसका कोई अभी काम नहीं है। और पालक को इस तरह से ढक देंगे। अभी मेरे को पालक की सब्ज़ी मेरी गाढ़ी लग रही है तो एक कप पानी मैं इसमें और डाल दूँगी और इसको चला लेंगे। और बस इसको यहाँ पर पाँच मिनट हमें ढक करके पका लेना है। अगर आपने इस तरह से सब्ज़ी ये बनाई है तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपने बनाई है, नहीं बनाई है तो आप इस तरह से इस पालक की सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए। मैं डाल दूँगी एक चम्मच इसमें बटर और एक ही चम्मच में डाल दूँगी इसमें मलाई। अगर आपके पास क्रीम है मार्केट वाली फ्रेश क्रीम तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये देखिए कितनी सुंदर हमारी पालक की सब्ज़ी लग रही है। ये देख पा रहे होंगे आप, ये बहुत मुझे यहाँ पर बहुत खुशबू और बहुत इसी अच्छी आ रही है। और यहाँ पर अभी लहसुन की हमें सब्ज़ी बनानी है तो मैंने यहाँ पर दो कलियाँ लहसुन की भून करके ते घी में, देसी घी में भुना है, इसको डाल दिया है। जब तक हम ये नहीं डालेंगे तो हमारी लहसुन की जो सब्ज़ी है वो कैसे बनेगी पालक की, तो इसमें मैंने डाल दिया है लहसुन की कलियाँ भून करके। और ये लीजिए, अभी मैं गैस कर दूँगी बंद। और ये देखिए हमारी पाल लहसुनी पालक आलू की सब्ज़ी बन करके हो गई है रेडी। मैं ये प्लेट में आपको निकाल करके दिखा देती हूँ। और बस यहाँ पर भी हमें क्या करना है, एक तड़का मारना है। ये देखिए लहसुन का, अभी ये देखिए परफेक्ट हमारी लहसुन की ढावा स्टाइल लहसुनी पालक आलू की सब्ज़ी बन करके हो गई है रेडी। तो फिर आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए। वीडियो देखने के लिए thank you.